दोस्तों, बैंकों के लिए देखिएगा अगले चार से तीन से चार दिन बाद देखिएगा बड़ा अपडेट आपको देखने को मिलेगा। वो ऐसे मैं बता रहा हूँ क्योंकि आपको पता है कि इस पर्टिकुलर ट्रेडिंग सेशन के तीन दिन बाकी हैं। आपको भी पता है आज ट्यूसडे हो चुका है, वेडनेसडे, थर्सडे और फ्राइडे, तीन दिन बाकी हैं। और जस्ट मंडे को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे देखिएगा मीटिंग स्टार्ट होने वाली है। उसमें क्या-क्या बातें होने वाली हैं, मीटिंग में मेंबर कौन से रहेंगे, वो बैंकों के लिए कैसे इंपॉर्टेंट है, वो सब कुछ जानेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। जो कि banking stocks अगर आपके पास कोई भी है, एक सिंगल banking stocks भी है, तब भी ये इंफॉर्मेशन आपके लिए ही बनी हुई है जिस पे आपको फोकस करना है। तो एक एक करके शुरू करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो मोटिवेट करने के लिए लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो दोस्तों अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो rbi के गवर्नर ने अगली बैठक में देखिएगा सबसे बड़ी बात क्या कही है, रेपो रेट। रेपो रेट का क्या होगा, क्या वो फेड की तरह एग्रेसिव रहेंगे कॉन्टिन्यूसली कि वो बीच-बीच में देखिएगा थोड़ा सा रेस्ट लेंगे। तो रेस्ट तो इकॉनमी भी नहीं ले रही है, रेस्ट तो इन्फ्लेशन भी नहीं ले रहा है, रेस्ट तो जीडीपी भी नहीं ले रही है। तो आप जानते हैं कि यहाँ पे जो फैसला आएगा वो थोड़ा सा देखिएगा ऐसा आएगा जिस तरीके का आपको चार मई को देखने को मिला था। चार मई को क्या हुआ था, सडन आके देखिएगा उन्होंने यहाँ पर, अ, रेट हाइक कर दिया था। अब आपको समझना क्या है कि इनसे असर क्या पड़ता है। तो आप देख सकते हैं सबसे पहले तो अगर लगातार रेट हाइक होता रहेगा तभी डिमांड को कम किया जा सकता है। लेकिन डिमांड जब कम होती है तो बैंकों के लिए वो बेनिफिट है कि वो बेनिफिट नहीं है, बैंकों की बैलेंस शीट पे इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा ये जानना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो लास्ट इंटरव्यू हुआ था तो उसमें rbi के गवर्नर जी ने क्या कहा था कि हम पूरी तरीके से देखिएगा कुछ बैठकों में और अधिक दरों में बढ़ोतरी पर विचार कर रहे हैं। यानी कि देखिएगा पूरी तरीके से आपको फर्स्ट थिंग देखने को मिलेगी कि जो भी जो मेंबर होंगे एमपीसी पॉलिसी के, मॉनेटरी पॉलिसी के, कमेटी के पॉलिसी के, उनका रुख क्या रहेगा, लगातार एग्रेसिव रहने से कंट्रोल आना है इन्फ्लेशन। और उसके बाद देखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट जो एक वो कॉन्फ्रेंस करके बताते हैं कि उनका आगे का खुद का फोरकास्ट क्या है, कि वो कितनी हद तक इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर लेंगे, कितनी हद तक वो इन्फ्लेशन को रेंज में रखेंगे। जैसे पहले उनका रेंज क्या था, चार से छः परसेंट, जब देखिएगा वो रेंज टूटा तो उसके बाद देखिएगा वो अब सात परसेंट के आसपास देखने को मिल रहा है और अब तो वो साढ़े सात रुपये, सा-, सेवन पॉइंट एट परसेंट के आसपास देखने को मिल रहा है। तो अब आगे की रेंज क्या होगी, rbi क्या फोरकास्ट कर रहा है कि आगे की रेंज क्या है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट। अगर rbi फोरकास्ट करता है कि आगे भी इन्फ्लेशन अभी इतनी जल्दी देखिएगा कंट्रोल में नहीं आएगा, तो ये कहीं से भी बैंकों के लिए भी नहीं, और देखिएगा मार्केट के लिए भी अच्छी अपडेट नहीं है। और अगर वो कहता है कि हम सात परसेंट तक ले आएंगे, यानी कि सेवन परसेंट के अंदर ही हम इन्फ्लेशन को ले आएंगे, तो उसका इम्पैक्ट बहुत ही पॉजिटिव क्रिएट होगा मार्केट के लिए। तो दोनों चीज़ों पे आपको फोकस करना है। अब आपको पता है कि जैसे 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 आपको पता है कि सीआरआर भी बढ़ाया गया था, और सीआरआर अगर बढ़ाया जाएगा तो आपको पता है क्रेडिट क्रिएशन पे इम्पैक्ट पड़ता है। तो रेपो रेट का देखिएगा सबसे बड़ा इंपैक्ट पड़ता है। अगर रेपो रेट में फिर से देखिएगा तेजी होती है, जैसा कि बताया गया है कि पिछली चार मई के बाद उन्होंने बताया कि आगे भी हम इन्फ्लेशन को देखते हुए रेट हाइक करते रहेंगे। तो रेपो रेट का फ़ायदा नुकसान क्या है बैंकों के लिए, मैं आपको बता देता हूं। देखिएगा, फ़ायदा होता है लॉन्ग टर्म में, नुकसान होता है शॉर्ट टर्म में। सबसे पहली बात कि जितने कम दर पे देखिएगा आप लोन प्रोवाइड करोगे उतना ज़्यादा लोग लोन लेंगे, ये एक बेसिक फिनोमिना है। और जितना लोग ज़्यादा लोन लेते हैं उसी से कोर इनकम जनरेट होती है। बेसिकली जो बैंकों की इनकम होती है वो होती है इंटरेस्ट अर्न करना। देखिएगा आप जब बैंकों में पैसा रखते हो तो आपको मतलब जो बैंक होता है वो चार पाँच परसेंट देता है, क्या देता है, चार पाँच परसेंट देता है। लेकिन वही पैसा जब उठा के वो बाहर देता है तो वो क्या देता है, सात परसेंट, नौ परसेंट, ग्यारह परसेंट, इस तरीके से। और ये जो बीच का मार्जिन होता है वही बैंकों की इनकम होती है। लेकिन अगर लगातार ये क्या हो जाएगा, ये लोन महंगे होते जाएंगे, तो अगर आप देखिएगा क्या हो जाएगा, आपको लोन महंगे मिल रहे हैं, आपको जो rbi पैसा दे रहा है वो क्या दे रहा है, महंगी दर पे दे रहा है, तो आप भी आगे दरी दर क्या कर दोगे, बढ़ा दोगे। तो अब तक देखिएगा आपको जो होम लोन मिल रहा था छः, साढ़े छः, सॉरी, साढ़े छः, साढ़े सात परसेंट के बीच में, वो धीरे धीरे बढ़ने लगेगा। जैसे जैसे देखिएगा होम लोन, पर्सनल लोन और देखिएगा जो भी मॉर्टगेज लोन होते हैं वो बढ़ने लगेंगे, तो उससे उनकी डिमांड पे असर पड़ेगा, और डिमांड पे असर पड़ेगा तो जो बैंकों की बैलेंस शीट में एक्सपेंशन हुआ है, जो बैंकों की देखिएगा बैलेंस शीट में एक्सपेंशन हुआ है वो थोड़ा सा कम होते हुए देखने को मिलेगी। तो छोटे बैंकों के लिए तो ये बिल्कुल भी अच्छी खबर नहीं होगी, क्योंकि कर्ज जितना महंगा होगा, क्योंकि छोटे बैंक क्या करते हैं, अट्रैक्शन क्या देते हैं, लो रेट का, कि कम से कम रेट पे आप हमसे लोन ले लो, आप समझ रहे हो। तो इससे क्या होता है, उनकी बैलेंस शीट इंप्रूव होती रहती है। और मिडिल क्लास इंसान अपना देखिएगा लोन चुकाता ही रहता है। आपको भी पता है कि अगर आप मिडिल क्लास में हो तो आप ज़्यादा देखिएगा डिफॉल्ट के चक्कर में नहीं पड़ते हैं, आप ये कहते हैं कि जल्द से जल्द वो चीज़ पूरी हो जाए। और होम लोन सस्ता होता है तो बैंकों के पास बैकअप भी रहता है घर का, घर की रजिस्ट्री भी उनके पास रहती है। तो जितना कर्ज सस्ता होगा उतना बैंकों की बैलेंस शीट मजबूत होती है, बैलेंस शीट एक्सपैंड होती है, बिजनेस बढ़ता है। और जितना कर्ज महंगा होगा उतना क्रेडिट क्रिएशन में उनको हाथ खींचने पड़ेंगे, और हाथ खींचेंगे तो आपको पता है रियल एस्टेट पे इंपैक्ट पड़ेगा।
और फिर आगे चल के अगर आप देखेंगे तो लॉन्ग टर्म में बेनिफिट ये मिलता है कि इंटरेस्ट थोड़ा ज़्यादा मिलेगा। लाइक क्या होता है कि पहले उनको सात परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा था, आगे चल के आठ परसेंट नौ परसेंट मिलेगा, लेकिन इससे लॉन्ग टर्म के फायदे होते हैं, शॉर्ट टर्म में फायदे नहीं होते। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो आपको पता है कि आठ और छः, छः से आठ जून के बीच में यहाँ पे शेड्यूल करी गई है और आपको पता है ये सभी लोग यहाँ पे डिसाइड करेंगे कि आगे का क्या फैसला आएगा। जैसे rbi देखिएगा कुछ बोलता है, सेंट्रल बैंक है वो, तो सीधा पहला रिएक्शन किसके पास आता है? निफ्टी बैंक पे। किस पे आता है? निफ्टी बैंक पे। तो rbi यहाँ पे क्या-क्या बोलेगा, तीन बातें मैं आपको बता देता हूँ। एक तो आपको रेट हाइक पे फोकस करना है, दूसरा वो इन्फ्लेशन को लेकर क्या सोच रहे हैं, तीसरा वो देख रहे हैं मैन्युफैक्चरिंग पे क्या असर पड़ा है, ग्रोथ रेट पे क्या असर पड़ा है, क्या महंगाई बढ़ने से मैन्युफैक्चरिंग क्या हुई है, स्लो डाउन हुई है, तो उसके लिए क्या वर्क किया जा रहा है। ये सारी बातें आपको वॉच आउट करनी है जो आपको मंडे को देखने को मिलेंगी, क्योंकि 6 जून से क्या हो जाएगा मंडे, और मंडे से यानी कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में आपको देखने को मिल जाएगा। तो तीन ही दिन है, उसके बाद आपको बैंकों में मोमेंटम नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन से देखने को मिल जाएगा। तो इस पे निफ्टी बैंक पे बहुत असर पड़ेगा और जो भी बैंक है आपके पास, चाहे आपके पास कोई भी बैंक है, एक्सिस बैंक है, अगर आपके पास बैंक ऑफ बड़ौदा है, कोई भी बैंक है इसमें से चेकआउट कर लीजिएगा, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, चाहे आईसीआईसीआई हो चाहे एचडीएफसी हो चाहे फेडरल बैंक हो, कोई भी बैंक है आपके पास, तो उन सभी बैंकों पर इसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा। तो फोकस करिएगा, ये इन्फॉर्मेशन पहले से इसीलिए दी जा रही है ताकि आपको वोलेटिलिटी जब देखने को मिलेगी बैंकों में तो आपको उस पर फोकस करना है। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.